हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Wealth Creation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरे कई व्यूअर ने मुझे मेल किया है, उन्होंने कहा है कि हमारे पास कुछ stocks हैं जो हमारे रेट से डबल हो चुके हैं, डबल हो चुके हैं, कुछ डबल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, तो हम किस हिसाब से PROFIT booking करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं अपनी आपको स्ट्रेटेजी एक शेयर करूंगा, मैं किस हिसाब से PROFIT booking करता हूं। जैसे कि मैंने अपने पुराने वीडियो में बताया कि मैंने, मेरे पास काफ़ी सारी स्क्रिप्ट थी, हंड्रेड स्क्रिप्ट थी अराउंड, जिनमें मैंने थोड़ा थोड़ा करके निवेश किया हुआ था। उनमें से कुछ स्क्रिप्ट, कुछ stock ऐसे थे जो मेरे पास पाँच पाँच साल से पड़े हुए हैं, चार चार साल से पड़े हुए हैं। तो मैं किस तरीके से PROFIT booking करता हूँ तो मैं आपको बताता हूँ। मैंने जो सौ स्क्रिप्ट थी उसमें से जो मुझे लगा था कि अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, उनमें से मैं निकाल के उसको ले आया चालीस तक। तो मेरे पास आज की डेट में चालीस स्क्रिप्ट पड़ी है, ठीक है। अब देखो, ये stock जैसे हर किसी के पोर्टफोलियो में होते हैं, किसी में बीस होते हैं, किसी में तीस होते हैं, तो किसी में पचास होते हैं। अब हर किसी का अपना अपना तरीका है stock में इन्वेस्टमेंट करने का। अब मेरे व्यूअर ने मुझे कहा है कि इस पे वीडियो अपलोड करने के लिए, उन्होंने कहा कि मेरे पास stock पड़े और डबल हो गए। तो देखो दोस्तों, दो तरीके की अब देखो इन्वेस्टमेंट होती है, मैं पूरा कंप्लीट कवर करूंगा इस, इस टॉपिक पे जब बात कर रहा हूँ PROFIT booking वाले टॉपिक पे। एक होता है, एक इन्वेस्टर ने लिया शॉर्ट टर्म के लिए कोई stock, और दूसरा stock होता है जो हमने लिया लॉन्ग टर्म के लिए। तो अभी पीछे मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, मैंने कहा था कि जो लॉन्ग टर्म के लिए हमने stock लेके रखे हैं, अगर हम इंटरडे रेगुलर कर रहे हैं तो हमारी डिलीवरी छूट जाती है, इसलिए दो अकाउंट खुलवा लो। एक अकाउंट में छांट छांट के अच्छे stock भरते जाओ, दूसरे अकाउंट में अपने सारे शौक पूरे करो, ट्रेडिंग वगैरह करो। तो अगर आप Trading Account खुलवाना चाहते हैं तो आप खुलवा सकते हैं दूसरा। अब दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों, सपोज कर लीजिए एग्जांपल के लिए मैंने कोई एक stock बाय किया, मैंने एक stock बाय किया दो सौ रुपये का, वो हो गया चार सौ रुपये का, डबल हो गया चार महीने के अंदर। मैंने सोचा था कि दो सौ का चार सौ हो जाएगा पाँच छः साल में, तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। लेकिन कई ऐसे stock हैं जो हो चुके हैं। अब क्या किया जाए इस कंडीशन में, कैसे कैसे क्या रणनीति अपनाई जाए। देखो दोस्तों, मैं किस तरीके से निवेश करता हूं, मैं क्या करता हूं, पहले तो मैं स्टडी करता हूं फंडामेंटल्स कंपनी के। सबसे बड़ी चीज मैनेजमेंट को देखता हूं, उसके बाद डिसीजन लेता हूं, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट उसके बाद, अब इस स्टेज पे पहुंचने के बाद इन्वेस्टर के दिमाग में एक बात आती है, यार इतना अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, ले लेता हूँ, निकल जाता हूँ बाहर। और एक तरफ जब वो फंडामेंटली आइडेंटिफाई करता है, वो कहता है यार फंडामेंटल तो उसके अच्छे हैं, मुझे अभी नहीं बेचना चाहिए, मुझे इसको होल्ड करना चाहिए। तो वो दुविधा में फंस जाता है। तो उस चीज़ का आंसर क्या है, इस चीज़ के दो आंसर हैं। पहला आंसर जो, जो सबको सही, सही लगता है मेरे हिसाब से, ये करना चाहिए। रिटेल इन्वेस्टर जनरली क्या करता है, बेचता है तो सारे stock बेचता है, नहीं बेचता तो बिल्कुल नहीं बेचता, सारे रख लेता है। अब देखिए, कोई PROFIT booking आज की डेट में कर रहा है तो वो क्यों कर रहा है, वो सोच रहा है आज आज ये stock जिस रेट पे बिक रहा है ये रेट मुझे आगे देखने को नहीं मिलेगा, ये एकदम टॉप है, तो मैं इसलिए इसके अंदर PROFIT booking कर लूँ। यही सोच के बंदा PROFIT booking करता है ना, तो उसके अंदर एक डर होता है कि मैं इसको आज बेच देता हूँ, मेरी ट्रेन मिस हो जाएगी। जैसे कि मैंने अपने पुराने वीडियो में कहा, रिटेल इन्वेस्टर को हमेशा ये रहता है, बाय करने की भी इसको जल्दी रहती है और सेल करने की भी इसको जल्दी रहती है। वो सोचता है कि अब इस रेट से नीचे नहीं आ सकता, अब इस रेट के ऊपर नहीं जा सकता। तो मेरे हिसाब से उसको क्या करना चाहिए, उसको अपना तीस से पैंतीस परसेंट प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए उस स्क्रिप्ट के अंदर। कहने का मतलब ये है, सपोज कर लीजिए एक stock में आपने एक लाख रुपए लगा रखे हैं, वो आपके दो लाख हो गए, तो उसमें से तीस परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए। तीस परसेंट अगर हम कैलकुलेट करें तो ये बैठेगा तो इसका मतलब हो गया साठ हज़ार रुपये। तो अब आपकी इन्वेस्टमेंट होकर रह गई टोटल एक लाख चालीस हज़ार रुपये का अमाउंट रह गया टोटल उस स्क्रिप्ट में। साठ हज़ार आपने निकाल लिए, आपने एक लाख इन्वेस्ट किए थे, आधे से ज़्यादा आपने बुक कर लिया प्रॉफिट। अब देखो दोस्तों, stock कभी भी एकदम अप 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 नहीं जाता, up down up down up down होता ही है मार्केट की कंडीशन के हिसाब से। जैसे मार्केट में परफॉर्मेंस आती है, थोड़ा बहुत stock तो नीचे आता ही है। ऐसे फंडामेंटल जो बहुत अच्छे stock होते हैं उनमें बीस परसेंट से ज़्यादा करेक्शन मैंने देखी नहीं है आती है, बीस पच्चीस परसेंट की करेक्शन आती है। उसके बाद फिर रिकवरी मार्केट वो शुरू हो जाते हैं ऊपर की तरफ, रैली रैली आनी शुरू हो जाती है उसमें। तो इसमें क्या होगा, अगर एक परसेंट वो stock नीचे भी आ जाता है तो फिर आपको ये नहीं होगा कि आप दोबारा फिर बाय करना चाहें तो कर सकते हैं, आपको दुख नहीं होगा, आपको पछतावा नहीं होगा। और आपको अगर वो ऊपर बढ़ जाता है तो आपको ये होगा कि कुछ तो मेरे पास रखा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्योंकि जो stock सौ का दो सौ हो गया या दो सौ का चार सौ हो गया, तो वही stock हज़ार भी हो जाएगा, हज़ार का देखते देखते हज़ार का पंद्रह सौ भी हो गया, और हो सकता है इससे आगे भी वो बढ़ सकता है क्योंकि वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। आप हिस्ट्री में उठा के देखिए, पास का डाटा देखिए, जैसे मैं एग्जांपल के लिए नाम लूँ एच डी एफ सी बैंक और बजाज फाइनेंस और एशियन पेंट, ऐसे काफ़ी सारी स्टोरीज हैं, काफ़ी सारे stocks हैं जिन्होंने मल्टी मल्टी बैगर का रिटर्न दिया है और वो आज भी धीरे धीरे करके ग्रो कर रही है कंपनियाँ, वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनियाँ हैं। अब यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप ये stock बाय कर लें, ये सिर्फ एग्जांपल के लिए, आप मोटिवेट करने के लिए, आपको समझाने के लिए कि अगर हम राइट stock में इन्वेस्ट करें और उनको होल्ड करें तो हमें लॉन्जिविटी में, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है। बीच बीच में हम थोड़ा प्रॉफिट बुक करना चाहें तो कर सकते हैं। एक तरीका और होता है PROFIT BOOKING करने का, वो ये होता है, मान लीजिए अगर आपने एक लाख रुपये लगा रखा है, एक का दो हो गया ना, तो एक लाख निकाल लीजिए। मैं एक तरीका और बताता हूँ जो मैं पर्सनली फॉलो करता हूँ। एक लाख तो निकालिए ना। अब कई लोग कहते हैं अरे यार एक बात बताया यार मनीष भाई, हम बैंक में पैसा जमा करते तो हमें इंटरेस्ट मिलता नहीं मिलता, इंटरेस्ट मिलता नहीं। तो, तो मान लीजिए अगर आपने दो साल के लिए इन्वेस्ट किया, मान लीजिए कोई stock दो साल में एक लाख का दो लाख हो गया, तो बैंक का इंटरेस्ट कितना मिलेगा, पाँच परसेंट इंटरेस्ट चल रहा है, तो दस परसेंट पैसा या बारह परसेंट पैसा आप उसमें से निकाल लीजिए। कहने का मेरा मतलब ये दो लाख हो गए ना, तो एक लाख बारह हज़ार रुपये आप निकाल लीजिए, उसमें टी डी एस भी कटेगा, तो टी डी एस काट के निकालिए, एक लाख दस हज़ार रुपये निकाल लीजिए, बाकी छोड़ दीजिए, बाकी जो होता है होता रहे। तो लेकिन stock अच्छा होना चाहिए, फंडामेंटल, उसके फंडामेंटल अच्छे होने चाहिए। ये नहीं कि बेकार stock आप में आप ऐसे करें उसके बाद फिर वो नीचे आ जाए, फिर आप मुझे कहें मनीष भाई ये क्या हम तो फंस गए यार, अच्छा खासा PROFIT BOOKING कर लेते, पहले ऊपर के भाव पर चला, आपने ऐसे बोला ऐसे ऐसे करने के लिए हमने ऐसे किया, हमारा नुकसान हो गया। लेकिन फंडामेंटल अच्छे होने चाहिए stock के, तभी अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। क्योंकि जब हम अपना पूंजी निकाल लेंगे, जो हमने कैपिटल लगा रखी थी, जो पैसा हमने खून पसीने की हमारी कमाई है, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर के पास लिमिटेड कैपिटल होती है बेचारे के पास। कई लोग ऐसे सोचते हैं कि मैं पैसा कुछ सेफ जोन में भी रखूँ, एफडी में भी रखूँ, कोई मतलब कोई इमरजेंसी आ जाए, मेडिकल इमरजेंसी आ जाए या कोई भी इमरजेंसी आ जाए, तो पैसा तो मेरे पास होना चाहिए। क्योंकि एक मेंटल सेटिस्फेक्शन भी मिलता है कि हमारे पास बैंक में एफडी में पैसा पड़ा है।
वहीं जब हम मार्केट में पैसा लगाते हैं तो हमें थोड़ा डर लगता है कि मार्केट बहुत वॉलेटाइल है तो कुछ भी हो सकता है, हमारा पैसा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो इस तरीके से अगर आप काम करें तो मेरे हिसाब से ये एक राइट डायरेक्शन है जिसमें हम जा रहे हैं। लेकिन एक बात मैं वो बोलता हूँ, अगर जो stock आपने बेचा दो लाख हो गए, मतलब एक लाख के दो लाख हो गए, और दो लाख के पाँच लाख हो जाए, चार लाख हो जाए, मतलब पछतावा भी होता है हमको बहुत। जैसे एशियन पेंट के stock में हुआ, बजाज फाइनेंस में हुआ। बजाज फाइनेंस का stock जब मैं दो हज़ार सत्रह में वीडियो डाला था ना, हज़ार रुपये पर सबको खरीदाए थे मैंने, मैंने भी खरीदे थे, लेकिन मैं थोड़ा बीमार पड़ गया, मेरा, मेरी सर्जरी वगैरह भी हुई है, तो मुझे पैसे की जरूरत थी, मैंने सारे निकलवा लिए पैसे, मैंने बेच दिए stock. लेकिन कई लोग आज भी होल्ड करके बैठे हैं, मुझे फ़ोन करके बोलते हैं कि हमारे पास ये stock पड़ा है, या कमेंट सेक्शन के थ्रू बताते हैं कि इसका हम क्या करें। तो देखो लॉन्ग टर्म में, लॉन्जिविटी में Stock market में कितना अच्छा रिटर्न मिलता है। तो इसमें यही बात निकल के सामने आती है, ये एक सोल्यूशन है मेरे हिसाब से, इस तरीके से करना चाहिए। अब मैं क्या करता हूँ इसके अंदर, मैं डिफेंस स्ट्रेटेजी अपनाता हूँ। मैं क्या करता हूँ, जो मैंने पहले stock ले रखे हैं मैं उनको हाथ नहीं लगाता हूँ। मैंने इसलिए अपना एक अकाउंट अलग खुलवा लिया ताकि ना उसको देखूंगा ना कोई दिक्कत, स्टडी पूरी करूंगा उस stock के ऊपर। अगर फंडामेंटल चेंज होगा तो बेच दूंगा, उसी टाइम बेच दूंगा, कुछ नहीं देखूंगा, जो मिल रहा निकल जाऊंगा। तो उसके रिजल्ट हमेशा ट्रैक करता रहूंगा। और शॉर्ट टर्म के लिए मैं क्या करता हूँ, जैसे ही उसके अंदर करेक्शन आती है ना, मैं उसके अंदर दोबारा बाइंग कर लेता हूँ और ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि वो जो stocks हैं वो हकीकत में जो हैं असली खिलाड़ी हैं, वो शेर के बच्चे हैं। तो हमें अपने पोर्टफोलियो में शेर के बच्चे ही रखने हैं, गीदड़ों को नहीं रखना। मैं इस तरीके से काम करता हूँ जो बहुत अच्छे फंडामेंटल stock हैं। अब आपके इस पोर्टफोलियो में तीस stock हैं तो गिनती के उसमें से दस या बारह ही निकलेंगे, सारे नहीं निकलेंगे। बहुत मुश्किल है ऐसे stock को आइडेंटिफाई करना। कुछ एक होंगे, जरूर होंगे। चालीस stock हैं, चालीस में से पाँच छः जरूर निकल जाएंगे, जरूर कोई ना कोई बन जाएगा सिम्फनी या फिर बजाज फिनसर्व जैसा कोई ना कोई stock बन जाएगा। PROFIT BOOKING करने का क्या तरीका होता है? एक तो हो गया लॉन्ग टर्म में PROFIT BOOKING करने का तरीका, दूसरा है शॉर्ट टर्म में PROFIT BOOKING किस हिसाब से की जाए। देखो शॉर्ट टर्म का एक मतलब अलग होता है। शॉर्ट टर्म का वही जैसे हम इंटरडे में काम करते हैं वो वही वो शॉर्ट टर्म वाली बात हो गई। तो शॉर्ट टर्म वाली जो पोजीशन है वो सारी मैं दूसरे अकाउंट में लूंगा। अब मैंने एक दूसरा डिफरेंट अकाउंट खुलवाया, तो उसके अंदर क्या है कि देखो शॉर्ट टर्म में किसी stock को बाय कर रहे हैं, तुक्का तो नहीं मार रहे हैं ना हम। हम कंपनी के फंडामेंटल देखने के बाद और चार्ट को देखने के बाद आरएसआई टूल को देख रहे हैं, हम ईएमए को देख रहे हैं, इंडिकेटर्स को यूज कर रहे हैं, उसके बाद बाय कर रहे हैं stock को। जैसे आज मैं ले रहा हूँ stock को, करेक्शन आई इसके अंदर, मैंने stock को लिया, मैं सोच रहा हूँ सात आठ परसेंट बढ़ेगा तो मैं पंद्रह बीस दिन महीने के अंदर बेच के निकल जाऊंगा, महीना दो महीना जैसे भी, मतलब जो भी मेरा टाइम फ्रेम है। तो उसके अंदर स्ट्रेटेजी डिफरेंट होती है, उसके अंदर चार्ट को देखा जाता है और इंडिकेटर्स को देखा जाता है। देखो दोस्तों, चार्ट जो है ना सब कुछ बोल देता है stock का, stock के बारे में। Stock के फंडामेंटल पहले देखो, उसके बाद चार्ट देखो, सारी आधी से ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाती हैं उस stock के अंदर। यहाँ पे दोस्तों मैं एक बात बताना चाहता हूँ, कई इन्वेस्टर ऐसे होते हैं जो लॉन्ग टर्म के लिए stock में इन्वेस्ट करके रखते हैं। वो कहते हैं कि लॉन्ग टर्म जब वेल्थ बनेगी तब हम बेचेंगे, अभी हमें शॉर्ट टर्म में PROFIT BOOKING नहीं करना।
तो मैं उनको बताना चाहता हूँ, आपको उसके लिए कंपनी के फंडामेंटल देखने पड़ेंगे। आपको ये देखना पड़ेगा कि मैनेजमेंट कैसा है। इसके साथ साथ आपको ये देखना पड़ेगा, जैसे बैंकिंग stock है तो उसकी एनपीए ट्रैक करनी पड़ेगी। जैसे ग्रॉस एनपीए अगर बढ़ जाए, हाई साइड पे हो जाए तो stock के फंडामेंटल्स बिगड़ जाते हैं। मतलब एनपीए बढ़ जाए, कंपनी लॉस में आना शुरू हो जाए, जैसे येस बैंक के केस में देखा, इंडसइंड बैंक के केस में हमने देखा, तो उसके अंदर आप नेट एनपीए और ग्रॉस एनपीए को ट्रैक कीजिए। मैंने पुराने वीडियोस के अंदर डिस्कशन किया था, उस तरीके से आप फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए फंडामेंटल stock के कैसे हैं। इसी के साथ साथ कई stock ऐसे भी होते हैं कि जिसमें मैनेजमेंट को गड़बड़ करने लगता है या फिर उसके अंदर कोई बैड न्यूज़ आनी शुरू हो जाती है। अब जब बैड न्यूज़ आती है तो कुछ नहीं पता कि stock कितना नीचे गिरेगा। तो ऐसे में यह है कि आप अपना मुनाफा बुक कर लीजिए, जितना आपको प्रॉफिट हो रहा है आप बुक कर लीजिए। जब कंपनी के अंदर बैड न्यूज़ आनी शुरू हो जाए, बैड न्यूज़ कैसे देखी जाती है इसके लिए गूगल सर्च कर सकते हैं आप, stock का नाम लिखेंगे, वहाँ पर न्यूज़ को क्लिक करेंगे, आपको न्यूज़ सारी stocks के ऊपर मिल जाएंगी। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप Stock market में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप एफआईआई की होल्डिंग को ट्रैक कीजिए। अगर एफआईआई किसी stock के अंदर बिकवाली कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं, या डीआई बिकवाली कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड हाउस बिकवाली कर रहे हैं, बड़े इन्वेस्टर उसको बेच रहे हैं, तो इसका मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट जो है बड़े इन्वेस्टर का ख़त्म हो गया है, क्योंकि वो जो है काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, उसके बाद किसी कंक्लूजन में पहुँचते हैं कि इसके अंदर हमें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना। अगर वो stock को बेच रहे हैं तो ये नेगेटिव साइन है उस stock के लिए, तो उसके अंदर अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप मुनाफा अपना बुक कर सकते हैं। इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन आपको कंपनी की इन्वेस्टमेंट प्रेजेंटेशन पर मिलेगी और आपको शेयर होल्डर पैटर्न में आपको पता चल जाएगा। आप काफ़ी सारी वेबसाइट पे देख सकते हैं, जैसे money control हो गया, इकोनॉमिक टाइम्स हो गया, स्क्रीनर डॉट इन की वेबसाइट हो गई, वहाँ पे आपको इस चीज़ की डिटेल इजी मिल जाएगी, आपको पता चल जाएगा एफ आई कौन से stock में सेलिंग कर रहे हैं। अब देखो दोस्तों, जिसको चार्ट रीड करना आता है वो सब चीज़ें यहाँ समझ जाएगा, तो क्योंकि चार्ट पे सब कुछ ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट होती हैं। चार्ट पे सब पता चलता है कि स्मार्ट मनी इस वक्त क्या एक्ट कर रहा है। अगर आपको चार्ट रीड करना आ जाए तो आप समझ लीजिए Stock market के बड़े खिलाड़ी बन जाएंगे। जैसे कि येस बैंक का केस हो गया या और भी stock, काफ़ी सारे stock हो गया, पीसी ज्वेलर्स हो गया, जो बहुत तेज़ी से नीचे क्रैश किए थे, उसके अंदर अगर इंडिकेटर को प्लेस करें, 50 डे 200 मूविंग एवरेज को प्लेस करें, जब उसके अंदर सेल सिग्नल मिले तब हम सेल करके उसके अंदर से बाहर आ सकते हैं, PROFIT booking कर सकते हैं। कई बार फेक सिग्नल मिलते हैं, इसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो अपलोड किया, आप उस वीडियो को देखिए, आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज और इन्फॉर्मेशन मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात तो बोलना चाहता हूँ, मान लीजिए कुछ, मान लीजिए एक कंपनी में काफ़ी सारे बड़े इन्वेस्टर ने पैसा लगा रखा है, तो अगर उसमें एक दो इन्वेस्टर PROFIT booking कर रहे हैं, उनको वैल्यू नहीं दिखती stock के अंदर, उनको लगता है कोई और stock अच्छा प्रदर्शन कर सकता है, वहाँ पे हमें अच्छा रिटर्न मिल सकता है, या फिर किसी और एसेट क्लास में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं। कहने का मेरा मतलब ये कि अगर एक आधा कोई बड़ा इन्वेस्टर उसमें PROFIT booking कर रहा है, ऐसी न्यूज़ आ गई, तो आप पैनिक मत हो जाइए, पैनिक होकर आप उसके अंदर सेलिंग मत कर दीजिए। आप जो है ये, ये फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कि कंपनी का फ्यूचर कैसा है, उसके लिए इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन पढ़िए, आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। उसके बाद डिसीजन पे पूछिए कि हमें क्या करना है। कई बार क्या होता है कि कोई बड़ा इन्वेस्टर PROFIT booking करता है तो stock थोड़ा नीचे आ जाता है, नीचे आ जाता है तो हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि stock के अंदर हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। तो इस चीज़ को भी आप देखें, उसके बाद किसी डिसीजन पे पहुँचें।
दोस्तों, यहाँ एक बात और मैं बोलना चाहता हूँ, अगर मान लीजिए किसी कंपनी का मैनेजमेंट चेंज हो गया तो यहाँ पे आपको सावधान हो जाना चाहिए। अब आपको जो है थोड़ा रिसर्च करनी चाहिए कि जो फ्यूचर मैनेजमेंट आया है वो कैसा प्रदर्शन दे रहा है, वो कैसा परफॉर्म कर रहा है। जैसे मैं एग्जांपल दूँ, जैसे कोई म्यूचुअल फंड हाउस था, म्यूचुअल कोई म्यूचुअल फंड था, उसका फंड मैनेजर चेंज हो गया। पहले उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, लेकिन फंड मैनेजर चेंज होने की वजह से उसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही। तो ऐसे के अंदर हमें PROFIT booking कर लेने में ही भलाई होती है, क्योंकि अगर हम किसी stock में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कई बार क्या होता है, इन्वेस्टर को प्यार हो जाता है stock से, क्योंकि इन्वेस्टर सोचता है कि पास में मुझे अच्छा डिविडेंड मिला है, अच्छा बोनसेस मिले हैं, अच्छा सब कुछ मिला तो इन फ्यूचर भी अच्छा होगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है, मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है मैनेजमेंट कैसा है। मान लीजिए एक किसी गाड़ी का ड्राइवर अगर अच्छा है तो वो अगर खड्डा आएगा रास्ते में, स्पीड ब्रेकर आएगा तो आराम से कंट्रोल करके गाड़ी को चलाएगा। वहीं अनाड़ी खिलाड़ी होगा तो वो स्पीड से ले जाएगा और जो पीछे बैठा होगा उसको काफ़ी तरह झटका लगेगा, उसको चोट भी लग सकती है सर पर। तो अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, तो अगर हमारी गाड़ी का ड्राइवर अच्छा नहीं है या बस का ड्राइवर अच्छा नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है ऐसे stock में इन्वेस्ट करने का। तो अब आप पूछेंगे इस चीज़ का पता हमें कैसे लगेगा कि ये मैनेजमेंट अच्छा है या नहीं है। इसके लिए आपको चार्ट रीड करना पड़ेगा, चार्ट पे सब कुछ पता लगता है। ये आने वाले वीडियोस में डिटेल में समझाऊंगा। चार्ट जो रीड करना जानते हैं उनको सब कुछ पता लग जाता है। चार्ट में सब चीज़ रिफ्लेक्ट होती है कि स्मार्ट मनी, स्मार्ट इन्वेस्टर इस वक्त stock के बारे में क्या सोचे, इसका क्या हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों कई बार ऐसा भी होता है कि किसी कंपनी का अगर मैनेजमेंट चेंज हुआ, हो सकता है पुराने से भी अच्छा मैनेजमेंट आ जाए, वो अच्छे से वर्क करे, अपनी नई नई रणनीति अपनाए, एक्सपेंशन करने लगे, नए नए सेगमेंट में जाने लगे, कोई यूथ आके बैठ जाए, कोई यूथ मैनेजमेंट आके बैठ जाए, वो बहुत अच्छी से नई स्ट्रेटजी अपना के वर्क करना लगे, तो ऐसे के अंदर काफ़ी अच्छा हमें रिटर्न मिल सकता है। तो दोस्तों ये कुछ मैंने बातें बताई जो कि आपको हेल्प करेंगी किसी stock में PROFIT booking करने से पहले। तो मेरे कुछ व्यूअर ने मुझे कहा कि आप इस पे वीडियो अपलोड कीजिए, तो आप सबकी रिक्वेस्ट से मैंने वीडियो डाला है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में जिन भी कंपनीज के नाम लिए, ये किसी तरीके की कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, बस एक एग्जांपल के लिए मैंने बात की उन कंपनीज के बारे में। उन कंपनीज के फंडामेंटल हो सकता है आ, आगे चेंज हो जाए, हो सकता है कंपनी बहुत अच्छा प्रदर्शन करे, हो सकता है कंपनी अच्छा प्रदर्शन ना करे। तो आप किसी भी stock को बाय करें तो पहले आप अपनी स्टडी कीजिए, उसके बाद किसी डिसीजन पे पहुंचिए। ये किसी तरीके की कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए था। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।